हेलो बच्चों, आप सभी को नमस्कार। स्टूडेंट्स, 11th business study में हमारा जो सेकंड यूनिट है वो है व्यावसायिक संगठन के स्वरूप। बच्चों, व्यावसायिक संगठन के स्वरूप मतलब व्यवसाय करने के कितने प्रकार होते हैं, व्यवसाय करने के कितने तरीके होते हैं। आज हम इसी चैप्टर के बारे में समझने वाले हैं, इसी सब्जेक्ट को हम समझने वाले हैं, ठीक है। तो व्यावसायिक संगठन मतलब क्या? तो व्यावसायिक संगठन के स्वरूप, ये हमारे चैप्टर का नाम है। तो सबसे पहले हमें व्यावसायिक संगठन का मतलब होता है व्यवसाय करने वाला एक संगठन या व्यवसाय करने वाला एक उपक्रम। तो इसका अर्थ हमारे सामने है कि एक व्यावसायिक उपक्रम क्या है। पहले तो वो एक संगठन है जो किसी व्यवसाय या वाणिज्यिक क्रिया में संलग्न होता है। किसी न किसी व्यवसाय में या कोई सी वाणिज्यिक क्रिया में वो लगा हुआ है। व्यवसाय का मतलब ही होता है व्यवसाय करना, व्यापार करना, वस्तुओं का क्रय विक्रय करना या वाणिज्यिक क्रियाएं करना। तो एक व्यावसायिक उपक्रम एक संगठन है जो किसी व्यवसाय या वाणिज्यिक क्रिया में संलग्न होता है। अब यहाँ पर स्वामित्व के आधार पर व्यावसायिक संगठन है उनको तीन भागों में बांटा गया है। स्वामित्व मतलब मालिकी के आधार पर व्यवसाय के जो तरीके हैं उनको तीन भागों में बांटा गया है। नंबर एक निजी क्षेत्र, दूसरा है सार्वजनिक क्षेत्र और तीसरा है संयुक्त क्षेत्र। अब निजी क्षेत्र, सार्वजनिक क्षेत्र और संयुक्त क्षेत्र, तो इसका मतलब क्या होता है? निजी क्षेत्र का मतलब क्या होता है? मतलब स्वामित्व के आधार में निजी क्षेत्र के व्यवसाय करने के जो तरीके हैं वो कौन-कौन से हैं। तो हम निजी क्षेत्र को किस प्रकार से समझ सकते हैं, जिसको हम अंग्रेजी में प्राइवेट सेक्टर बोलेंगे। ये प्राइवेट सेक्टर, ये पब्लिक सेक्टर और ये जॉइंट सेक्टर। अब ये प्राइवेट सेक्टर मतलब निजी क्षेत्र का मतलब क्या होता है? निजी क्षेत्र का मतलब होता है ऐसे व्यवसाय जिनका स्वामित्व, जिनका प्रबंधन और नियंत्रण निजी व्यक्तियों के द्वारा किया जाता है। ऐसे क्षेत्र को या ऐसे क्षेत्र के जो भी व्यवसाय होंगे उन्हें हम निजी क्षेत्र के व्यवसाय कहेंगे। प्राइवेट सेक्टर मतलब जिसका स्वामित्व निजी हाथों में होगा, जिसका प्रबंधन वो भी निजी हाथों में होगा और जिसका नियंत्रण वो भी निजी हाथ मतलब प्राइवेट हाथों में होगा। तो उसे हम निजी क्षेत्र के जितने भी व्यवसाय करने के तरीके होंगे वो निजी क्षेत्र के होंगे। दूसरा होता है सार्वजनिक क्षेत्र। सार्वजनिक क्षेत्र का मतलब होता है पब्लिक सेक्टर, मतलब सरकारी, जिसका स्वामित्व, प्रबंधन और नियंत्रण सरकार के हाथ में होगा। ऐसे व्यवसाय को हम सार्वजनिक क्षेत्र के जो व्यवसाय कहेंगे। तीसरा होता है ज्वाइंट सेक्टर। ज्वाइंट सेक्टर का मतलब निजी और सरकार, ये दोनों मिल करके जब किसी व्यवसाय को करेंगे तो उसके अंतर्गत स्वामित्व, प्रबंधन और नियंत्रण किसके हाथ में होता है? निजी और सरकार दोनों के मिल करके हाथ में जब ये व्यवसाय होगा तो वो कहलाएगा निजी क्षेत्र का, संयुक्त क्षेत्र का व्यवसाय। इस प्रकार से स्वामित्व के आधार में कितने प्रकार हो गए? तीन। एक निजी क्षेत्र, दूसरा सार्वजनिक क्षेत्र और तीसरा होता है संयुक्त क्षेत्र। अब निजी क्षेत्र में कौन-कौन से व्यवसाय किए जाते हैं जिसका स्वामित्व, प्रबंधन और नियंत्रण प्राइवेट हाथों में होता है। इसी प्रकार से सार्वजनिक क्षेत्र के ऐसे कौन से व्यवसाय हैं जिनका स्वामित्व, प्रबंधन, नियंत्रण सरकार करती है, और ऐसे कौन से व्यवसाय हैं जिनका स्वामित्व, प्रबंधन और नियंत्रण प्राइवेट और पब्लिक सरकार दोनों मिल करके करती है। इन तीनों को हम स्टेप बाय स्टेप समझने वाले हैं। अब सबसे पहले देखिए निजी क्षेत्र के कौन-कौन से फॉर्मेट हो सकते हैं, कौन-कौन से फॉर्म्स हो सकते हैं व्यवसाय करने के, मतलब प्राइवेट सेक्टर में कौन-कौन से फॉर्म होंगे व्यवसाय करने के। तो सबसे पहला है हमारे सामने एकल स्वामित्व। एकल स्वामित्व मतलब एकाकी व्यापार। दूसरा होता है संयुक्त हिंदू परिवार, तीसरा है साझेदारी, चौथा है सहकारी समिति और पांचवा है कंपनी, जिसे हम संयुक्त स्कंद प्रमंडल कहते हैं। ये निजी क्षेत्र के पांच प्रकार हैं व्यवसाय करने के, जिसके जिन जिन तरीकों से हम व्यवसाय कर सकते हैं। एकल स्वामित्व रूप से, संयुक्त हिंदू परिवार के माध्यम से, साझेदारी के माध्यम से, सहकारी समिति से या फिर कंपनी से। इनको हम स्टेप बाय स्टेप पांचों को हम समझेंगे। दूसरा होता है सार्वजनिक क्षेत्र के प्रारूप। सार्वजनिक क्षेत्र में कौन से व्यवसाय होंगे? तो नंबर एक विभागीय उपक्रम, दो सार्वजनिक निगम और तीसरा है सरकारी कंपनी। ऊपर वाले जो पांच है वो हम इसी यूनिट में समझने वाले हैं और नीचे के जो तीन है वो हम अगली यूनिट में, नेक्स्ट यूनिट में हम समझेंगे। अब सबसे पहला जो निजी क्षेत्र के जो प्रारूप हैं ये पांच, इनको हम स्टेप बाय स्टेप इनका अर्थ, इनकी विशेषताएं, इनके लाभ, इनके दोष, ये सब हम समझने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहला निजी क्षेत्र के प्रारूप में कौन सा आता है? एकल स्वामित्व, या इसी को हम दूसरे नाम से क्या जानते हैं? एकाकी व्यापार। ठीक है, अब ये एकल स्वामित्व या एकाकी व्यापार किसे कहते हैं? तो हमने इसका ऊपर ही परिभाषा देख ली कि ऐसा व्यवसाय जिसका स्वामित्व, प्रबंधन और नियंत्रण निजी हाथों में होता है, ऐसे व्यवसाय को हम कौन सा क्षेत्र बोलेंगे? तो प्राइवेट सेक्टर, और एक ही व्यक्ति के हाथ में होता है। तो वहां पर निजी हाथों में तो होगा, लेकिन यहाँ पर हम निजी की जगह क्या बोल देंगे? एक व्यक्ति के हाथों में होगा। ऐसा व्यवसाय जिसका स्वामित्व, नियंत्रण और प्रबंधन केवल एक व्यक्ति करता है, ऐसे व्यवसाय को हम क्या बोलेंगे?
एकाकी व्यापार बोलेंगे, एकल स्वामित्व बोलेंगे। एकल स्वामित्व मतलब उस व्यवसाय का जो स्वामी है वो एक ही होगा, उसका प्रबंधन भी वो एक ही करेगा, उसका नियंत्रण भी वो एक ही करेगा। इसको बोलते हैं हम एकल व्याप स्वामित्व या एकाकी व्यापार। अब इसकी विशेषताएं क्या होगी एकल स्वामित्व में या एकाकी व्यापार की? सबसे पहले इसकी विशेषता है एकाकी स्वामित्व, मतलब इस व्यापार का स्वामी एक ही व्यक्ति होगा। दूसरी विशेषता पृथक वैधानिक अस्तित्व नहीं, जिसे हमने अकाउंटेंसी में पढ़ा, पृथक अस्तित्व की अवधारणा, ये लेखांकन का सिद्धांत है। उसके अकॉर्डिंग व्यापार और व्यापारी दोनों अलग-अलग होते हैं, लेकिन यहाँ पर एकल स्वामित्व वाले व्यापार में उसका व्यापारी का व्यापार से पृथक अस्तित्व नहीं है। क्यों नहीं है? इस प्रारूप में व्यवसाय तथा व्यवसायी में कोई अंतर नहीं माना जाता, अर्थात जो भी संपत्ति व दायित्व व्यवसाय के हैं वे सभी व्यवसायी के ही होते हैं। जैसे किराना व्यापारी, वो एकल स्वामित्व है, तो किराना व्यापारी मान लो किसी पास के बाजार से, बड़े बाजार से सामान खरीद कर लाएगा, उधार खरीद कर लाया, तो उसकी जो देनदारियां हैं, जो भी दायित्व है, वो कौन देगा? वो खुद ही देगा। यदि किराना दुकान बंद हो गई तो वो, वो यदि कहीं चला गया तो उसकी दुकान भी बंद। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर जितना भी वो व्यवसाय का दायित्व है वो व्यवसायी का ही दायित्व कहलाता है, इसलिए यहाँ पर पृथक वैधानिक अस्तित्व उसका नहीं माना जाता। वो गया कि समझ लो उसका व्यवसाय भी बंद हो जाता है। तीसरा, निर्माण। तो एकल स्वामित्व या एकाकी व्यापार का निर्माण बहुत आसान होता है। बिना किसी वैधानिक कार्रवाई के आप आसानी से कोई सा भी एकल स्वामित्व का व्यवसाय कर सकते हैं। चौथा है प्रबंध और नियंत्रण। तो एकल एक ही व्यक्ति है, वो आसानी से उसका मैनेजमेंट कर सकता है, आसानी से कंट्रोल कर सकता है, नियंत्रण कर सकता है अपनी मन मर्जी के हिसाब से। असीमित दायित्व। अभी असीमित दायित्व का मतलब क्या होता है भाई? असीमित दायित्व का मतलब होता है कि एकल स्वामी का दायित्व असीमित होता है। अभी इसका मतलब क्या हुआ? यदि व्यावसायिक संपत्तियां ऋणों के भुगतान के लिए पर्याप्त नहीं है, उसके व्यापार में जितनी भी संपत्ति है, अब उसने जितना भी लोन लिया है लोगों से, बैंक से लोन लिया है, बाहरी व्यक्तियों से लोन लिया है, अब उन ऋणों का भुगतान करने के लिए यदि उसके व्यापार की जितनी भी संपत्ति बेच करके भुगतान करने के बाद भी यदि कुछ दायित्व बचता है तो उसे अपनी निजी संपत्ति बेचकर उसका भुगतान करना पड़ेगा। इसे कहते हैं असीमित दायित्व। मतलब उसका जो दायित्व है वो असीमित है, वो जितना भी लोन लेगा वो सब उसका दायित्व बनता है। व्यवसाय से तो देगा ही, यदि व्यवसाय की संपत्तियां कम पड़ती है तो उसको अपनी निजी संपत्तियां भी, घर भी बेचना पड़ सकता है। फिर अविभाजित जोखिम, ये सभी हम एकल स्वामित्व की विशेषताएं पढ़ रहे हैं। अभी परीक्षा के हिसाब से आप दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, तो दो नंबर में हम खूब से खूब हम कितने तीस शब्द में आंसर लिखेंगे, ठीक है। तो दो नंबर, तीन नंबर और चार नंबर। तीन नंबर में तीन पॉइंट में लिखेंगे, चार नंबर में चार पॉइंट में लिखेंगे। तो मैं तो अभी कहाँ तक आ गया, पाँचवें नंबर पर आ गया, है ना। तो एकल स्वामित्व के लक्षण बताइए, एकल स्वामित्व की विशेषताएँ बताइए। तो आप ये पाँच विशेषताएँ या चार विशेषताएँ लिख सकते हैं कि एकाकी स्वामित्व, पृथक वैधानिक अस्तित्व नहीं, उसका निर्माण आसान है, प्रबंध और नियंत्रण उसका खुद का होता है, दायित्व तो उसका असीमित होता है, अविभाजित जोखिम मतलब यहाँ पर वो अकेला ही ये व्यापार को कर रहा है तो जितना लाभ होगा वो भी लाभ उसी का, और यदि कोई जोखिम होगा मतलब व्यापार है, यहाँ पर लाभ भी होगा और हानि भी होगी, लाभ हुआ तो भी वो पूरा उसका, और हानि यदि हुई तो वो हानि को भी वो बांट नहीं सकता, वो सारी हानि उसी की होगी, मतलब उसको ही वहन करना पड़ेगा। व्यवसायों के लिए उपयुक्त, अब ये एकल एकल स्वामित्व या एकाकी व्यापार का जो व्यवसाय है किस तरीके के व्यवसायों के लिए उपयुक्त है? ग्राहकों को निजी सेवाएँ प्रदान करने के लिए, तो बहुत सारे कस्टमर ऐसे होते हैं जिनको निजी सेवाएँ, घर पहुँच सेवाएँ चाहिए होती है या पर्सनली सेवाएँ देना होती है, तो इस प्रकार के व्यवसाय में एकल स्वामित्व व्यवसाय बहुत आसान होता है। तो ग्राहकों को निजी सेवाएँ प्रदान करने के लिए छोटे पैमाने के व्यवसाय जैसे कृषि है, सिलाई का कार्य है, बेकरी है, ब्यूटी पार्लर है, ये सभी इस प्रकार का प्रारूप अत्यधिक उपयुक्त होता है एकल स्वामित्व। किराना व्यापारी है, पान का टप है, है ना, ये सभी सब्जी सब्जी की दुकान है, तो ये सभी हम क्या बोलेंगे, ये सभी एकल स्वामित्व के अंतर्गत आने वाले व्यापार हैं। गोपनीयता, भाई एक ही व्यक्ति है तो सारी बातें उसकी मुट्ठी में बंद है, मतलब उसमें वो गोपनीयता रख सकता है क्योंकि वही मालिक है, वही स्वामी है, वही प्रबंध करने वाला है, वही नियंत्रण करने वाला है, तो उसमें गोपनीयता बनी रहती। तो ये मुख्य मुख्य रूप से यदि मैं आपको बताना चाहूँ कि भाई इसमें इसकी मुख्य विशेषताओं में कौन सी है, सबसे पहला तो इसका एकल स्वामित्व होता है, दूसरा इसका निर्माण करना आसान है, इसका जो जोखिम है वो अविभाजित होता है, इसका दायित्व है असीमित होता है और इसमें गोपनीयता बनी रहती है। ये पांच विशेषताओं के साथ में आप एकल स्वामित्व की विशेषताएं बहुत ही आसान तरीके से लिख सकते हैं। ठीक है, अब हम आगे बढ़े। मान लो प्रश्न आ गया कि एकल स्वामित्व या एकाकी व्यापार के गुण लिखिए। गुण का मतलब होता है लाभ, गुण या फिर हम इसको क्या बोलेंगे कि एकल स्वामित्व के लाभ लिखिए। तो एकाकी व्यापार करने के क्या एडवांटेज है?
तो सबसे पहला इसका लाभ है स्थापना में सुगमता। आपको यदि एकाकी व्यापार करना है तो आप उसको आसानी से स्थापित कर सकते हैं। आपको कोई ज़्यादा कानूनी कार्रवाई, कहीं से परमिशन लेने की आवश्यकता नहीं और आप बहुत ही सरलता से, आपके पास यदि संसाधन है, पूंजी है, तो आप आसानी से एकाकी व्यापार शुरू कर सकते हैं। आप लोग गांव में देखते होंगे किराना व्यापार यदि उसको शुरू करना है तो आसानी से वो किराना व्यापार शुरू कर सकता है, है ना। तो एक उसको स्थापना में सुगमता, ये उसका प्रॉफिट है। दूसरा गुण है एकाकी व्यापार का शीघ्र निर्णय। तो जैसे कोई सा इसके आगे का फॉर्मेट जब हम पढ़ेंगे साझेदारी, तो वहाँ पर दो मालिक हो गए। अब कोई सा भी निर्णय होगा तो दूसरे से पूछना पड़ेगा, पूछने में टाइम लगेगा, निर्णय लेने में समय लगेगा। एकाकी व्यापार में उसे खुद ही, वो खुद ही स्वामित्व है, प्रबंधन करने वाला है, नियंत्रण करने वाला है, इसलिए तुरंत निर्णय ले लेगा। इसका मतलब कि एकाकी व्यापार का सबसे बड़ा फायदा है कि वो शीघ्र निर्णय ले सकता है, और शीघ्र निर्णय के बहुत सारे फायदे होते हैं। व्यापार के अंदर जो मौका आता है, जो अवसर आता है, उस समय निर्णय तुरंत लेना होता है। तो एकाकी व्यापार का ये सबसे बड़ा फायदा है। तीसरा इसका लाभ है गोपनीयता का लाभ। तो व्यापार की जितनी भी बातें, भाई अच्छी बातें हैं तो बुरी बात, बुरी बातें भी होती है, तो वो बुरी बातों को वो छुपा कर रख सकता है। मान लो कोई ज़्यादा प्रॉफिट हुआ, उसको कुछ छुपाना होगा तो वो भी वो छुपा सकता है। बहुत सारी बातें ऐसी जो कि वो मुट्ठी में बंद रख सकता है, तो ये गोपनीयता का लाभ होता है उसको। प्रत्यक्ष प्रेरणा, प्रत्यक्ष प्रेरणा का मतलब सुबह उठा तो सबसे पहले उसको क्या दिखाई देता है, प्रॉफिट दिखाई देता है कि वो जो भी व्यापार करेगा उसमें जो भी लाभ होगा वो सारा उसका है। ये उसको लड्डू दिखाई देता है बहुत बड़ा, और ये उसको प्रेरणा देता है। डायरेक्ट वो प्रेरित होता है किससे, प्रॉफिट से, और वो उत्साह के साथ में काम करता है। क्यों? क्योंकि सारा लाभ वो उसी का होगा, तो प्रत्यक्ष प्रेरणा मिलती है उसको। व्यक्तिगत नियंत्रण वो खुद ही नियंत्रण कर सकता है। तो ये सारे क्या है, एकल स्वामित्व के लाभ हैं, गुण हैं। ठीक है, आगे हम देखते हैं कि यदि लाभ हैं, गुण हैं, तो कुछ सीमाएं भी होगी, इसके कुछ दोष भी होंगे। यहाँ पर हम क्या बता सकते हैं कि एकाकी व्यापार के क्या दोष हैं, या फिर इसकी क्या बोल सकते हैं, सीमाएं बोल सकते हैं, या फिर हम इसको क्या बोल सकते हैं, कमियां बोल सकते हैं कि एकाकी व्यापार की क्या कमियां हैं। तो एकल व्यापार या एकल स्वामित्व के व्यवसाय की क्या दोष हैं, क्या सीमाएं हैं, क्या कमियां हैं। तो सबसे पहला इसका दोष है सीमित वित्तीय साधन। वित्त, वित्त का मतलब होता है पैसा। भाई व्यापार को करने के लिए आपको क्या चाहिए, पैसा चाहिए। एक व्यक्ति कितना पैसा लगाएगा, भाई व्यापार में तो बहुत पैसा लगता है, माल खरीदना है, बेचना है, फिर बेच दिया तो वसूली करना है, वसूली नहीं हुई फिर भी आपको माल खरीदना है, तो उसके पास जो वित्तीय संसाधन, एक व्यक्ति कितना संसाधन जुटाएगा, तो वहां पर एक लिमिट आ जाती है, एक व्यक्ति की लिमिट आ जाती है। मतलब उसके पास जो संसाधन है, साधन है, वित्तीय साधन कैसे है, सीमित है। एकाकी व्यापार में वित्तीय साधन व्यवसायी की अपनी स्वयं की पूंजी तथा उसकी रुपया उधार लेने की क्षमता तक सीमित होता है। उसके पास जितनी पूंजी होगी उतना पैसा लगाएगा, या उसकी लोन लेने की जितनी क्षमता होगी उतना पैसा लगा सकता है, उससे ज़्यादा बाहर नहीं जा सकता वो। तो उसकी जो वित्तीय साधन कैसे हो गए, सीमित हो गए। सीमित प्रबंधकीय कुशलता, तो एक व्यक्ति कितनी योग्यता रखता होगा, एक व्यक्ति कितनी योग्यता रख सकता है, तो उसकी कुछ लिमिटेशन होगी। भाई हर एक व्यक्ति हर फील्ड में एक्सपर्ट नहीं हो सकता, मतलब कहीं ना कहीं तो उसकी सीमा आ जाती है। इसमें सभी कार्य एकाकी व्यापारी द्वारा किए जाते हैं। तो व्यापार में तो बहुत सारे कार्य होते हैं और एकल स्वामित्व में वो अकेला स्वामी है, इसलिए सारे कार्य उसे करने पड़ते हैं। जो सभी क्षेत्रों में कुशल नहीं हो सकता, वह कुशल कर्मचारी की नियुक्ति करने में भी सक्षम नहीं होता है। क्यों? क्योंकि कम पूंजी है, कम वित्तीय संसाधन है और ऐसी परिस्थिति में वो कर्मचारी भी नहीं रख सकता। तो सीमित प्रबंधकीय कुशलता आ गई। फिर असीमित दायित्व, ये उसका सबसे बड़ा दोष है। भाई यदि प्रॉफिट हुआ तो तो उसको मिलेगा, लेकिन मान लो बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया तो ये उसके लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा, ये उसके लिए बहुत बड़ी जिम्मेदारी का काम हो जाएगा। तो ये उसका क्या है, सबसे बड़ा दोष है। फिर ये अस्थायी अस्तित्व, ये भी एक बहुत ही मह-, इसका सबसे बड़ा दोष या कमी बोलेंगे कि भाई ऐसा व्यवसाय कि व्यापारी को कुछ हो जाना या उसका जीवन समाप्त हो जाना, मृत्यु हो जाना, तो उसका व्यवसाय उसी समय क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। मतलब वो व्यवसाय है जो एकल स्वामित्व का जो व्यवसाय है कैसा है, अस्थायी है, उसको हम निरंतरता में नहीं बांध सकते। व्यवसाय का जीवन पूर्ण रूप में स्वामी से जुड़ा हुआ होता है। स्वामी की मृत्यु, पागलपन, दिवालिया होने की दशा में व्यवसाय बंद करना पड़ता है। मतलब एका, एकल स्वामित्व में व्यवसाय कैसा है, अस्थायी। विस्तार के लिए सीमित अवसर पे एक व्यक्ति कितनी जगह दौड़ेगा, वो अपना व्यवसाय यदि विस्तार भी करना चाहेगा तो वहां पर उसको सीमित आ जा, सीमितता आ जाएगी। ठीक है, तो ये दोष हम लिख सकते हैं उसकी, हम खुद ही यदि समझ गए तो आप खुद ही उसके दोष लिख सकते हैं। फिर आगे हम देखेंगे अब एकल स्वामित्व का जो व्यवसाय है कहाँ कहाँ उपयोगी है, किसके लिए उपयुक्तता रखता है वो। तो सबसे पहला तो है कि उन व्यवसायों में जहां पर कम पूंजी, सीमित प्रबंधकीय योग्यता की आवश्यकता पड़ती हो। तो कम पूंजी जिसके पास हो, कम प्रबंधन की आवश्यकता हो, ऐसे व्यवसायों के लिए एकल स्वामित्व ज़्यादा उपयोगी होता है। जैसे फुटकर व्यापारी, हम सभी मालूम है हमारे आसपास जितनी भी छोटे छोटे जो दुकानें दिखती है सब फुटकर व्यापारी है। तो इन व्यापारियों में व्यापारों में पूंजी कम लगती है, प्रबंध की योग्यता भी कम लगती है, तो ऐसे व्यापारों के लिए उपयुक्त है। उन व्यवसायों में जहां ग्राहकों को व्यक्तिगत सेवाएं प्रदान की जाती है।
ये पर्सनली व्यक्तिगत सेवाएं प्रदान की जाती है, जैसे कपड़े सिलने में टेलर का काम हो गया, बाल काटने में सैलून की दुकान हो गई, दवा तथा कानून संबंधी सलाह देने में, है ना। तो इस प्रकार का जो भी व्यवसाय है वो सारे क्या हो गए, एकल स्वामित्व वाले हो गए। अप्रमाणित वस्तुओं जैसे ऑर्डर पर जेवर बनाने के उत्पादन में, ये जितने भी फुटकर व्यापारी होते हैं सभी किसमें आते हैं, ये एकल स्वामित्व के व्यापार के अंतर्गत आते हैं। तो आज हमने क्या देखा, व्यावसायिक संगठन के स्वरूप में, व्यावसायिक संगठन के जो स्वरूप होते हैं स्वामित्व के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं, एक निजी क्षेत्र, दूसरा सार्वजनिक क्षेत्र और तीसरा होता है संयुक्त क्षेत्र। तो निजी क्षेत्र में पांच प्रकार होते हैं, एकल स्वामित्व, संयुक्त हिंदू परिवार, साझेदारी, सहकारी समिति और कंपनी। उसमें से पहला जो एकाकी व्यापार है, व्यावसायिक संगठन के स्वरूप में निजी क्षेत्र के अंतर्गत कौन कौन से प्रकार के व्यवसाय किए जा सकते हैं, तो उसमें से सबसे पहला जो एकाकी व्यापार है या एकल स्वामित्व है उसको आज हमने समझा है। ठीक है, तो इस, इस वीडियो को आप देखिए, समझिए, और यदि आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट्स करके मैसेज कर सकते हैं। अगले वीडियो में व्यावसायिक संगठन के अगले स्वरूप के साथ हम अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।